आज का जो टॉपिक के Multiplication of Friction है इससे पेड़े हमने Addition of Friction and Subtraction of Friction हमने Complete की थी आज ही Multiplication and Division of Friction के उपर हम वो solve करेंगे उसमें के question को देखेंगे कि वो किस तरीके से solve होते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं request करती हूँ कि अगर आप मेरे भी ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकोन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको टैमिन नोटिफिकेशन रसीफ हो सके हो सकता है ये वीडियो आपके लिए इतनी हेलफिल ना हो ये आपको शायद अच्छी ना लगे वट हो सकता है जो नेक्स्ट वीडियो हो वो आपके लिए हेलफिल हो तो आप बेल आइकोन को इसलिए क्लिक कर दीजिए तो ये एक किसम का रिवार्ड होता है सब्सक्रिप्शन का फ्राम यू फॉर में जो मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ इसके बदूलत तो स्टार्ट करते हैं जी मल्टिप्लिकेशन आप फ्रेक्शन अब इसमें एक पिक्चर दी गई है पिक्चर वन पिक्चर टू और पिक्चर नमबर त्री अब हर एक पिक्चर का अगर हम इसको लिखें तो ये होगा वन अपॉन एट और ये भी होगा वन अपॉन एट अगर हम इनके जो नमेनेटर हैं जे रहेगा जो फिर हम कहेंग जो शेडिट पार्ट हैं हम ईनको आपस में मिला दें तो हमनारे पास क्या आईगा मतलब 1 plus 1 plus 1 equal to 3 तो 3 upon 8 यह जी हो जाएगा ठीक है जिकिसे इनोंने 1 upon 8 plus 1 upon 8 plus 1 upon 8 कर दिया है तो यह एक तरीका है इसको लिखने का दूसरा इसका तरीका यह होता है कि इनका मतलब यह है कि 1 upon 8 को हम 3 बार बढ़ा रहे हैं चीक है तीन बार इसको हम क्या कर रहें बढ़ा रहें तो इसको हम इस तरीके से लिखेंगे 3 multiply 1 upon 8 चीक है तो इसको जब हम solve करेंगे तो यह जाएका 3 upon 8 अब यहाँ पे हम जो 3 हैं हम इसको इस तरीके से भी कह सकते हैं कि 3 is the same as 3 upon 1 मतलब इसका जो denominator है वो क्या है 1 है एक कुस्टन देखते हैं कि अगर इस टाइप की कुस्टन से हो तो हम किस तरीके से solve करते हैं आप इन्होंने कुस्टन दिया है 5 multiply 3 upon 4 तो solve करते हैं 5 multiply 3 upon 4 चीक है जी तो मैं तो इसका करने का तरीका यह होता है सबसे पहले आपने देखने होती है कि cross multiplication हो रही है कि यह नहीं हो रही है अच्छा अब समझने के लिए मैं एक चीज़ कर रही है मैं 5 के नीचे 1 दे रही हूं मतलब यह आप अजियूं करें कि इसके नीचे 1 है चीक है यह हम consider करते है multiply 3 upon 4 फर्स step यह है कि आप देखें कि क्या cross multiplication हो रही है मतलब एक fraction का denominator दूसरे fraction के denominator से हो रहा है या एक fraction का denominator दूसरे fraction के denominator के साथ कोई divide हो रही है कोई इनकी आपस में हो रही है कई अजय कोई एक दूसरे को काट रहे है अगर नहीं काट रह तो आपका हो जाए गाजी आप पिर आपने क्या करना है जो nominator है वो आपस में आपने multiply करनें और जो denominator है वो आपने हापस में करने है तो यहां पे हम देखें तो 5 और 4 यह दो denominator आपस में कोई इनकी division नहीं हो रही तो आप क्या करेंगे simply आप nominator को multiply करेंगे तो कौन से है 5 multiply 3 और नीचे के कौन से है 4 multiply 1 तो यह जिए का 5 3s are 15 और 4 1s are 4 इसको जब हम mix को जब हम improper में करते हैं तो इसका तरीका क्या होता है यह भी हमने किया हुआ है तो 4 3s are 12 3 तो यह आपका answer आएगा 3 whole 3 whole 3 upon 4 तो यह देखें जी यह आपके पास यह आपके answer है 3 whole 3 upon 4 तो यह basic तरीका होता है अगर हम example number 2 को देखें तो यहाँ पे cross multiplication हो रही है यह cross multiplication को भी अगर हम छोड़ लें फिलाग तो हम इन्होंने किसे किसे किया है denominator denominator के साथ multiply किया है 7 3s are 21 14 वन्जा 14 अब आप इन्होंने simplest formical के लिखा है तो यहाँ पे इन्होंने 7 का table लगा है 7 वन्जा 7 7 2s are 14 7 3s are 21 3 upon 2 1 whole 1 upon 2 इसका answer आजाएगा अगर एक से ज्यादा figure हो multiply two or more fraction जिसे proper and proper mix fraction हो तो इसको किस तरी किसे हम देखते है इसका मतलब यह है कि यह जो figure है यह figure का मतलब है 3 fourth ठीके मतलब 4 से कीगे इसके हमने 3 इसे लिए है तो कहा गया है इसका आपने 1 fourth of 3 fourth आपने मालूं करना है ठीके 1 fourth of 3 fourth अब इसमें जब फ्रक्शन में या फिरा मल्टिप्लिकेशन में जब आफ की बात कर रहे होते हैं तो आफ का मतलब होता है multiply math में आफ का मतलब होता है multiply तो इन्होंने का है one fourth of 34 आपने मालूं करना है तो इसका क्या होगा इसका इस तरीके से होगा इन्होंने का है one fourth of 34 नहीं या पर कर लेती हूँ one fourth of one fourth of one fourth of three upon four one fourth of three upon four तो इसका होगा one fourth one upon four multiply off की जिगा मल्टिप्लाइ three upon four वही आपने करना है three one the three four four the sixteen चीक है यही आपका इस तरीके से हो जाएगा अगर हम यहापर answer देखें तो three three मार गया चीक है अब एक और question लेक लेते हैं इन्होंने three fraction दी हुई है तो इसको भी आपने किस तरीके से करना है two three one यह आपस मल्टिप्लाइ करेंगे nine five two आपस मल्टिप्लाइ करेंगे ठीक है जब यह आपस मल्टिप्लाइ कर लेंगे तो आपके पास जो answer आएगा वो आएगा वो आपके पास answer उपर वका तो six आएज जाएगा और नीचे का आएगा आपके पास 90 ठीक है तो यह इस तरीके से आप solve कर सकते हो यह यहीं पे भी आप कर सकते हो देखो किस तरीके से आप two one the two two one the two three one the three three the nine तो उपर क्या बचा हो उपर सिर्फ आपके पास one बचा और five three the fifteen यह आपका बहुत सिंपल यह देखिया answer आपका आगिया बहुत सिंपल answer इसकोर कुछ करने की जहुरत ही नहीं है ठीक है अब हम आजाते हैं इन्होंने का है कि mixed friction यह भी बहुत आसान है mixed friction को आपने पहले क्या करना होता है improper friction में convert करना होता है अगर आपने वो वीडियो नहीं जाएगी पिछली तो वो देख लें उसमें आपको सिखाया जाएगा कि कैसे mixed को आप improper friction है जब आपके पास improper friction आजाएगी तो आपने वो ही steps follow करने है करते हुए आपका answer आपके पास आजाएगा इसको में इतने deep में इसले नहीं जा रहे हैं यह साथ चीज़ें रिपीट होंगी आगे उसके बाद इन्होंने का है committed property आपने verify करने है इससे बेले हमने addition की committed property की थी addition की committed property कौन सी होती है a plus b equal to b plus a मतलब a के साथ b जब plus करे हैं वो भी बराबर होगा जब b को a के साथ plus करेंगे इसी तरीके से यहाँ पे a multiply b equal to b multiply a ठीक है multiplication की कौन सी होगी committed property a multiply b equal to b multiply answer वो यह गा यह देखें यह a है यह b है यह b है यह a है जब यह करते जाएंगे तो इनका answer यह उसरी यह वाला यह और यह क्या आएगा same आएगा तो यह फरक नहीं पड़ता second associated property associated property भी वो ही होगी कि आपका a multiply b multiply c या c multiply b multiply a इसी तरीके से आप करेंगे आपका answer same आजाएगा कि इसको आगे जाने के इतनी डीप में ज़रत नहीं है अब हम आजाते है exercise 3.4 की तरफ इसका में कर लेती हूं एक question कुछ लोग कहते हैं कि आप पूरी पूरी exercise करें तो पूरी पूरी exercise करना बहुत मुश्किल है आप खुद घर में कर लें एक दो में समझा देती हूं बाई कर लें आप क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग है और वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो simplify the following fraction कुस्टर ने कि simplify करें following fraction को 5 upon 6 of 9 कुस्टर 1 हम देख लेते हैं 5 upon 6 of 9 मतलब 5 upon 6 को आपने multiply करना है of 9 means 5 upon 6 multiply 9 तो आप यहां से ही कर लें 3 का टेबल यहां पर जाएगा 3 वंदा 3, 3 तू जा 6, 3 तू जा 9 ठीक है वियो का 5, 3 जा 15, 15 और 2 यह हो जाएगा अब हम इसको proper fraction में लेकर आएं तो यह आपका हो जाएगा इसको अगर मैं इस तरह कैसे करूँ 2, 7 जा 14, minus 1, minus तो reminder 1 तो यह 7 whole 1 upon 2 यह आपका जी answer आगया किसका, first one का, इसका आगया ठीक है इस तरह किसा आप question 2, question 3 भी आप कर सकते हो अब मैं एक और question कर लेती हूँ, let's suppose मैं यह वाला कर लेती हूँ, 7 7 कौन सा है, 4 whole, 4 upon 5 4 whole, 4 upon 5, multiply, 4 whole, 3 upon 3 तो दोनों fraction mixed fraction है, सबसे फिल इसको मैं improper fraction में convert करना है तो इसका तरीका यह होता है कि denominator और whole multiply करते है तो 4, 5 जा 20 और जो denominator होता है वो add किया जाता है तो 20 में हम 4 add करेंगे, it becomes 24 upon 5, multiply, 4, 3 जा 12, 12 में 3 add करेंगे 12, 13, 14, 15, 15 upon 3 अब देखें कोई table जा रहा है हाँ, cross multiplication करने, 5 under 5, 5, 3, 15 3 under 3, 3 under 3, 3 under 3 और यह भी जाएगा 3 under 3 तो आप का answer आ जाएगा 24, यह इसका answer आ गया तो यह भी हमारा हो गया अब यहाँ पे लोने का commutative associate property करना है तो commutative quantity A multiply B equal to B multiply तो यह A है और यह B है तो इसमें से B multiply A मतला 7 by 4 2 multiply 9, योगा 3 by 7 और योगा 2 by 9 ठीके, इसको कर लेते हैं A multiply B तो B multiply A तो यहाँ से में A मिल रही है 3 multiply 7 और यहाँ से B मिल रही है that is A 4 by 7 3 by 7 multiply 4 by 7 4 by 7 multiply 3 by 7 ठीके, तो यह हो गई हमारी जी multiplication of fraction यह मैं कुछ और questions जो आगी करवाँगी तो इसलिए मैं इतने अब बीक तक के लिए इतने काफी है उसके बाद है जी division of fraction अब division का मतलब क्या होता है तकसीम करना, ठीके अगा जैसे दोने कहा है की 1 upon 2 को 400 में तकसीम करें 1 upon 2 को 400 में मतलब जी आपने 400 और बनाने ठीके, divide into four more parts तो इसका तरीका क्या होता है इसका simple तरीका यह होता है की division हमें जैसे पता है कि 4 के निचे क्या है? 1 है तो हम division को खतम करके reciprocal करते हैं, मतलब 4 काम में reciprocal बनाओगी तो पहले तो rule यह है कि division खतम होके multiplication हो जाएगी और जब 4 है, यहाँ पे denominator है, denominator है, उसका denominator कौन सा है? 1 है, जब reciprocal काम बनाएंगे, तो यह interchange हो जाएगा, मतलब denominator denominator बन जाएगा denominator denominator बन जाएगा जैसे इन्होंने यहाँ पे किया हुआ है देखें, इन्होंने किया है 1 फोर्थ multiply 1 upon 2 या 1 upon 2 multiply 1 upon 4 ठीक है, इन्होंने आप पसमे किया तो आपके answer आजएगा 1 upon 8 इन्होंने खुद यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब आप रेसी प्रोकर मारूम करने के लिए simply आप क्या करते है interchanging of numerator and denominator एक question में करवा देती हूँ ताकि आपको easy हो जाए यहाँ पे यह वाला मिकल लेती हूँ 3 upon 7 divided by 5 ठीक है, इसका पहला rule यह है कि 3 upon 7 और 5 इसका मेरेसी प्रोकर बनाऊंगे यह होड़ेगा 1 upon 5 बाकी चीज़ें वो ही है 3 1s आ 3, 7 5s आ 35 ठीक है यह आपका देखें, answer आ गया और कुछ भी आपने ने एक और बात में बता दी चलूँ जैसे यहाँ पे इस question कोवर हम थोड़ा सा देखें तो इस sign के बाद जो यह वाला होता है ना यह change होता है यह वाला change नहीं होता reciprocal हम इस वाले side के बनाते हैं तो यहां पे इनोंने किया यहां पे 2 upon 3 था तो इनोंने 3 upon 2 reciprocal इसका बना दिया करते गए और यह निका पूरा answer आ गया यह बात आपने याद रखनी है अगर यहां पे तो एक hole था और एक fraction थी यहां पे दोनों fraction है again 14 और 27 है तो इसका reciprocal क्या हो जाएगा 27 upon 14 और इनोंने कर लिया और इनोंने करते करते इसका यह answer आ गया यह आगी हम करेंगे तो इसलिए मैं सिर्व यहां पे आपको समझा रही हूं ठीक है और और एक और देख लेते हैं mixed fraction और mixed fraction को division हो रही है mixed fraction को पहले convert करना है improper में इनोंने evoke कर लिया फिर उनों का reciprocal बनाना है वो भी कर लिया यह देखें और इसको पिर जो cross multiplication हो रही तो cross कर ले वहना पिर nominator nominator के साथ nominator साथ multiply करके आप का अंसर आज़ेगा अगर माज़ा तक साथ 3.5 में इसके मैं दो questions करते हूं एक यह कर लूँगी और एक में यह कर लूँगी 9 तो 4 upon 9 divided by 16 upon 9 4 upon 9 divided by 16 upon 9 सबसे पहले मैं इसका reciprocal बनाऊंगी 4 upon 9 division become multiplication और 9 upon 16 अब यहाँ पे table जा रहा है 9 upon 9, 9 upon 9 4 upon 4, 4 upon 16 आंसर आएगा मेरा 1 multiply 1 1 multiply 4 1 upon 4 1 upon 4 तो 1 upon 4 आपको क्या आगया आंसर आगया एक और देख लेते 2 whole 1 upon 3 2 whole 1 upon 3 divided by 2 upon 5 तो पहले मैं mixed को मैं improper में लेकर रहा हूं 3, 2, 6, 6 में 1, 8 करेंगे 7 upon 3 और divided by 2 upon 5 अब वो ही आपका होगा 7 upon 3 division बिका मुल्टिप्लिकेशन और इसका रेसी प्रोगर होगा 5 upon 2 ठीके अब क्या होगा कोई क्रॉस मुल्टिप्लिकेशन नहीं रहे जो 7, 5, 0, 35 3, 2, 0, 6 और फिर आपने इसका mixed friction बनाकर यह आपका अंसर आ जाएगा ठीके तो यह इस तरीके से होगे अब है जी word problems word problems जो है मैं आगे एक और वीडियो में कर लूँगी और फिर मेरे यह कोशिश है कि 3.6 के मैं पूरे आज इस बार जो 6 के 6 word problem में वो खरवाऊं और फिर review करें हम exercise की तो अभीज़े कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो comment करें like करें और उस चैनल को subscribe